नमस्कार दोस्तों स्फागत है आप सभी का विके अपने स्योटोब चैनल इंडियन स्टोडियो में तो दोस्तों ये कहना शायद गलत नहीं होगा कि रितिक रोशन बॉलिवूड के सूपर हीरो है क्योंकि दोस्तों वो रितिक रोशनी थे जिनोंने क्रिश के रूप में बॉलिवूड इंडियो को पहला इंडियन सूपर हीरो दिया और दोस्तों कोई मिल गया से शुरू हुआ ये सिलसिला क्रिश 3 तक चला और अब रितिक के तमाम फैंस क्रिश 4 का बे सबरी से इंतसार कर रहे है वही दोस्तों क्रिश 3 को देखने के बाद अब क्रिश 4 से फैंस की एक्सपेक्टेशन कुछ ज्यादा ही है तो चलिए दोस्तों आज हम आपको रित्य की फिल्म क्रिश फूर पर तीन बड़ी अपडेट्स के बारे में बताते है पहली अपडेट दिरेक्टर दोस्तों कोल मिल गया से लेकर क्रिश फ्री को राकेश रोशन नहीं दिरेक्ट किया था लेकिन दोस्तों कुछ दिनों पहले बॉलीवड हंगामा की एक रिपोर्ट में इस बात का दावा किया गया था कि इस बार क्रेश फोर को राकेश रोशन नहीं बलकि संजय गुपता दिरेक करेंगे और राकेश रोशन नहीं ये फैसला अपने हेल्थ इशूस के चलते लिया ह लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि हाली में मेडिया से बात करते हुए राकेश रोशन ने बताया कि ये जो भी खबरे सामने आ रही है वो सरासर फेक निउस है संजय गुपता मेरे साथ फिल्म की स्क्रेप लिख रहे है लेकिन इस बार क्रिश फोर को मैं ही डिरेक करने वाला हूँ दोसरी अपडेट बजेट दोस्तों इस बार क्रिश फोर का बजेट काफी जादा ह्योज होने वाला है और इस फिल्म से जुड़े करीबी सोर्स ने इस बात पर खुलासा करते हुए बताया विद दा अमाउंट और वी एफिक्स प्री एंट पोस्ट प्रोड़क्शन वर्फ दाट क्रिश फोर विल इन्वाल एफ फिल्म अन थे स्केल विल्हाव तो हाव बजेट और दोस्तों अब ऐसे में रितिक की फिल्म क्रेश फोर धाई सो करोड के बजेट के साथ हिंदे सिनिमा की सबसे बड़े बजेट की फिल्म बनने वाली है और जब बजेट इतना ग्रैंड है तो जाहिर से बात है कि फिल्म के VFX और आक्शन सीज भी उतने ही जादा दमदार और ग्रैंड होंगे और तेसरी अपडेट शुटिंग स्केडियोल दोस्तो क्रिश फोर के शुटिंग स्केडियोल की बात करें तो ऐसी खबरे है कि रितिक रोशन क्रिश फोर की शुटिंग साल 2020 में जून के महिने से शुरू करेंगे और उनकी ये फिल्म साल 2021 में सिनिमा घरों में दस्तत देगी और दोस्तों फिलाल इस फिल्म का प्रे प्रोड़क्शन वर्क चल रहा है और अब बहुत जल फिल्म के स्टार कास के अनाउंस्मेंट होने वाली है यानि दोस्तों साफ है कि क्रिश फूर पिछले तीनों फिल्मों के मुकाबले काफी जादा बड़ी और पैतर होगी तो रितिक रोशन के तमाम फैंस आप बताएए कि आप रितिक के सूपर हिरो फिल्म क्रिश फूर के लिए कितने एकसाइटेड है जरूर शेयर कीचिए अपनी राइ कमेंट सेक्शन में और दोस्तों साथे साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और बॉल्योड के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीचिए इंडियन स्टुडियो टॉट चैनल को जाएगे